हेलो दोस्तों, मैं हूं Tushar Sahu and welcome to my channel. दोस्तों, जैसे कि आप अभी देख रहे हैं हमारे पास में ये base variant B four Mahindra Bolero गाड़ी है, जिसमें ओल्ड ग्राफिक्स डाला गया है और इस गाड़ी के अंदर भाई सारी लेटेस्ट ऐसे इंस्टॉल की गई है, जिसके बारे में बताने वाला हूँ। तो देखिए, क्रोम किट कॉम्बो पैक हमारे पास है, जिसमें सारे क्रोम एलिमेंट्स आपको इस गाड़ी के लिए मिल जाते हैं। साथ में यहाँ देखेंगे तो आरडी कंपनी का तीन साल वारंटी वाला आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा सेंट्रल लॉकिंग सिस्टम, जो कि इस गाड़ी के अंदर इंस्टॉल किया गया है। साथ में इस गाड़ी में आरडी कंपनी का पावर विंडो भी डाला गया है। तो ये सारी चीज़ आपको मैं बताने वाला हूँ। तो गाड़ी अभी हमारी बनने वाली है। आप यहाँ पर देख सकते हैं आरडी कंपनी का पावर विंडो किट है, जिसमें आपको कंसोल किट और मोटर मिल जाती हैं चारों ही डोर्स के लिए। यहाँ देखिए वन ईयर की वारंटी आपको आरडी कंपनी प्रोवाइड करती है। तो अभी हम लोगों ने इसे इंस्टॉल किया तो यहाँ आप देख सकते हैं ये जो रियर साइड के डोर्स है वहाँ पर ये बटन लगाई गई है पावर विंडो की। इससे बटन से कंट्रोल हो गए सारे के सारे ग्लासेस। ये साइड वाला जो रियर साइड का डोर है वहाँ पर भी लगाया गया है। तो तीन ग्लास पे, तीन डोर पैनल पे सिंगल सिंगल बटन लगाई जाती हैं और जो हमारा ड्राइवर साइड का डोर रहता है वहाँ पर चारों डोर की कंट्रोल्स बटन्स लगाई जाती है। तो यहाँ पर इसका इंस्टॉलेशन कर दिया गया है। आप देख सकते हैं जो ग्लासेस है हमारे अप और डाउन ईजिली हो जा रहे हैं। यहाँ देखेंगे तो ये जो ड्राइवर साइड का कंट्रोल बटन है, यहीं से चारों ही डोर को कंट्रोल किया जा सकता है। तो यहाँ आप देख सकते हैं इसका इंस्टॉलेशन। पावर विंडो का इंस्टॉलेशन कैसे किया जाता है इसका वीडियो मैं ऑलरेडी अपलोड कर चुका हूँ, तो आप डिस्क्रिप्शन में जाके चेक कर सकते हैं। यहाँ आप देखेंगे तो ये आरडी कंपनी का जो सेंट्रल लॉक है उसमें इस टाइप के दो रिमोट आपको मिल जाते हैं। काफ़ी बढ़िया है, लुकिंग वाइज भी अच्छे हैं। तो ये सेंट्रल लॉकिंग किट भी चारों डोर्स के लिए और पीछे वाले डोर के लिए टोटल फाइव डोर्स की गन के साथ में इसको इंस्टॉल किया गया है। ये हमारी Mahindra Bolero B four variant गाड़ी है। इस गाड़ी में कंपनी फॉग लैम्प भी नहीं देती है, तो एशियन कंपनी के बढ़िया ही एकदम लेटेस्ट फॉग लैम्प यहाँ पर इंस्टॉल किए गए हैं, जो कि एलईडी वाले हैं। वाइट कलर का लाइट ये आपको आउटपुट में प्रोवाइड करेंगे। तो एशियन कंपनी ब्रांडेड कंपनी है, आप इसको प्रेफर कर सकते हैं यदि आपकी गाड़ी में फॉग लैम्प कंपनी ने नहीं लगा के दिया या आपको फॉग लैम्प चेंज करना हो तो। यहाँ आप देखेंगे क्वालिटी बढ़िया है। रियर साइड में लेफ्ट और राइट दोनों आपको पीस मिल जाते हैं इस फॉग लैम्प के, और ये 2020-21 मॉडल जो बोलेरो गाड़ी है उसमें इंस्टॉल हो जाते हैं। यहाँ आप देखिए यहाँ पर होल किया गया है जहाँ पर इसका इंस्टॉलेशन किया जाएगा। चलिए अभी इसको हम लोग इंस्टॉल करेंगे, उसके बाद मैं इसका आउटपुट भी आपको दिखाऊंगा। वाइट कलर का लाइट ये आपको आउटपुट में देता है। यहाँ आप देखेंगे बोलेरो बी फोर की बैजिंग है और यहाँ पर जो ग्राफिक्स लगाया गया है, जो हमारा ओल्ड मॉडल बोलेरो आता था वो वाला ग्राफिक्स यहाँ लगाया गया है। आप चाहे तो बी सिक्स वाला जो लेटेस्ट ग्राफिक्स है वो भी मार्केट में अवेलेबल होता है, तो वो भी आप इंस्टॉल करवा सकते हैं। अभी इस गाड़ी के अंदर क्रोम किट भी इंस्टॉल होने वाला है, तो वो भी मैं आपको बताऊँगा। फर्स्ट ऑफ ऑल आप यहाँ से देख सकते हैं इस गाड़ी का व्यू। अभी सारा आइटम इसमें इंस्टॉल हम लोग करेंगे। ग्राफिक्स तो ऑलरेडी यहाँ पर इंस्टॉल कर दिया गया है। इस गाड़ी के अंदर भाई एंड्रॉयड स्टीरियो सिस्टम भी इंस्टॉल किया गया है, रिवर्स पार्किंग कैमरा भी लगाया गया है। यहाँ आप देखेंगे तो अभी इसका इंस्टॉलेशन चल रहा है। जो रेन वाइजर है ब्लैक कलर के एबीएस क्वालिटी के, वो आपको देखने को मिलेंगे। ऊपर साइड में ब्लैक कलर के रूफ रेल्स यहाँ पर डाले गए हैं इस गाड़ी के, तो जो कि एक्सटीरियर में बहुत बढ़िया लुक देते हैं। तो आप भी अपनी बोलेरो गाड़ी को इस तरीके से मॉडिफाई करवा सकते हैं। बी फोर गाड़ी को आफ्टर मार्केट ऐसे डलवा के आप उसको टॉप वेरिएंट में कन्वर्ट कर सकते हैं। इधर देखेंगे तो रियर साइड में आपको देखने को मिलेगा भाई स्पॉइलर, जो कि वाइट कलर का है, एबीएस क्वालिटी का है, एलईडी वाला आता है आफ्टर मार्केट, और इसे आप इंस्टॉल करवा सकते हैं अपनी बोलेरो गाड़ी में। तो जब भी गाड़ी का ब्रेक दबाएंगे तो यहाँ पर ये लाइट आपको ऑन होता हुआ मिल जाएगा। तो ये लुक वाइज बहुत बढ़िया चीज़ है, आप भी अपनी गाड़ी के लिए इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। चलिए आगे बढ़ेंगे और इस गाड़ी के अंदर भाई आठ इंच का बेस ट्यूब भी डाला गया है, तो वो भी मैं आपको बताता हूँ, और साथ में एंड्रॉयड स्टीरियो सिस्टम भी डाला गया है। तो यहाँ देखेंगे बोस्टेक कंपनी का आठ इंच का ये एंड्रॉयड सिस्टम है, जिसमें एम्पलीफायर इनबिल्ट आता है। रियर साइड में आप इसको बीच में जो सीटें हैं वहाँ पर रख सकते हैं जहाँ, और इसका जो बेस का साउंड है वो भी बेहतरीन होता है। तो बिल्कुल आपकी बोलेरो गाड़ी में यदि आपको बेस की कमी लगती है तो इस बेस ट्यूब का आप लगा सकते हैं। कभी फ्यूचर में आपको उसको निकालना हो तो ईजिली निकाल भी सकते हैं। यहाँ देखेंगे नाइन इंच का एंड्रॉयड टच स्क्रीन सिस्टम यहाँ पर डाला गया है, जो कि बी फोर वेरिएंट गाड़ी है। इसके अंदर फुल टच है, एंड्रॉयड है, two plus sixteen G B का इसके अंदर स्टोरेज आपको मिल जाता है। और ये देखिए कैप्टिव टच के साथ में आता है। जैसे गाड़ी आप ऑन करते हैं तो सब में पहले ये इस तरीके से बूटअप करता है और उसके बाद में ये सिस्टम ऑन हो जाता है। लेफ्ट साइड में देखेंगे तो इनबिल्ट माइक दिया गया है, मतलब फ़ोन कॉल आप इसके थ्रू कर सकते हैं गाड़ी चलाते हुए भी। Power button, home button, back button, volume up down button सारे इधर कॉर्नर में आपको मिल जाते हैं। नाइन इंच का फुल टच स्क्रीन है, जैसे ही टच पे क्लिक करते हैं तुरंत इस पर आपको रिस्पॉन्स देखने को मिल जाता है। यहाँ पर आप देखेंगे एफएम रेडियो ऑप्शन आपको दिया गया है। इसके अलावा जिस तरीके से आप अपना एंड्रॉयड मोबाइल फ़ोन को इस्तेमाल करते हैं, सेम उसी तरीके से इस टच स्क्रीन सिस्टम को भी आप काम कर सकते हैं। यहाँ देखेंगे तो इसमें यूट्यूब आप चला सकते हैं भाई, व्हाट्सएप चला सकते हैं, प्ले स्टोर से अपनी पसंद की कोई भी एप्लीकेशन डाउनलोड करके इसके अंदर इस्तेमाल कर सकते हैं। यहाँ देखिए गूगल मैप का इस्तेमाल भी आप इस यहाँ पर किया जा सकता है। जीपीएस इसके साथ में आता है तो जीपीएस कनेक्टिविटी भी आपको मिल जाती है। साथ में हम बात करेंगे तो यहाँ आप देखिए प्ले स्टोर के लिए भी ऑप्शन दिया गया है, तो आप अपनी आईडी से कोई भी एप्लीकेशन डाउनलोड करके उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। साथ में यहाँ आप देखेंगे म्यूज़िक के लिए तो पेन ड्राइव से आप म्यूज़िक चला सकते हैं, ब्लूटूथ की मदद से म्यूज़िक चला सकते हैं, वाईफाई कनेक्टिविटी के थ्रू आप इसके अंदर इंटरनेट भी चला सकते हैं। सेटिंग्स देखेंगे तो कार की सारी सेटिंग्स आपको इसके अंदर मिल जाती हैं, साउंड से रिलेटेड, सिस्टम से रिलेटेड, कार सेटिंग से रिलेटेड, एंड्रॉयड से रिलेटेड, तो ये सारी सेटिंग्स भी इसके अंदर दी गई है। कभी भी आपको इस्तेमाल करना हो तो बिल्कुल आप कर सकते हैं। साथ में यहाँ पर आप देखेंगे तो स्टीयरिंग व्हील कंट्रोल्स बटन भी आपको यहाँ पर मिल जाता है, कैपेबल है।
आप यहाँ देख सकते हैं यदि बोलेरो गाड़ी में आप स्टीयरिंग कंट्रोल्स डालते हैं तो वो उसका कनेक्शन भी हो जाता है। इसके अलावा लोगो भी इसके अंदर मिल जाता है। और यहाँ देखिए भाई, गेम की बात करें तो लूडो किंग जो गेम है हमारा वो यहाँ पर डाउनलोड किया गया है, तो वो भी आप इजीली इसके अंदर खेल सकते हैं। फुल एच डी क्वालिटी का वीडियो आपको इसमें देखने को मिल जाता है, बस डिपेंड करता है वीडियो की क्वालिटी के ऊपर, तो आप भी फुल एच डी क्वालिटी के वीडियोस इसमें चला सकते हैं। यहाँ पर ये जो वीडियो है थ्री जी पी क्वालिटी में है, पेन ड्राइव से लगे हुए हैं। आप ऑनलाइन यूट्यूब से फुल एच डी क्वालिटी के वीडियोस इसमें चला सकते हैं। कैलेंडर की हम लोग बात करेंगे तो एक कैलेंडर भी आपको मिल रहा है। तो कहने का ये मतलब है कि जिस तरीके से आप अपना एक एंड्रॉयड मोबाइल फ़ोन को चलाते हैं, सेम एज it is ये एंड्रॉयड सिस्टम आपकी बोलेरो गाड़ी में वर्क करता है। तो ये सारे स्पेसिफिकेशंस आपको इस टच स्क्रीन के अंदर मिल जाते हैं। रिवर्स पार्किंग कैमरा जो गाड़ी के पीछे लगाया है उसका भी व्यू आपको इसके अंदर मिल जाता है। ब्लूटूथ कनेक्टिविटी आप इजीली कर सकते हैं, अपने मोबाइल फ़ोन को ब्लूटूथ से कनेक्ट करके आप उसके थ्रू सॉन्ग प्ले कर सकते हैं। कॉलिंग, किसी का फ़ोन आता है तो ईज़िली आप उसे पिक भी कर सकते हैं। फाइल स्टोरेज आपको यहाँ देखने को मिल जाता है। और नीचे में मैं आपको बताऊंगा कि इसमें जो है पेन ड्राइव वो लगाने का ऑप्शन है, तो दो पेन ड्राइव स्लॉट भी यहाँ पर दिए गए। देखिए पेन ड्राइव स्लॉट जो है यहाँ पर आपको मिल जाते हैं। तो ये बढ़िया चीज़ है भाई, आप भी अपनी बोलेरो गाड़ी को मॉडिफाई करवाना चाहते हैं तो इस तरीके का टच स्क्रीन सिस्टम आप भी बोलेरो गाड़ी के लिए प्रेफर कर सकते हैं। प्रॉपर फिटमेंट के साथ में एसी विंड में भी कोई प्रॉब्लम नहीं, एयर अच्छे से फ्लो होती है और कोई प्रॉब्लम भी नहीं जाती। गाड़ी में ब्लैक एंड रेड कॉम्बिनेशन वाले लगाए गए हैं लेदर सीट कवर्स। और यहाँ हैंड ब्रेक के पास में आप चाहे भाई
हमारा वुडन हैंड रेस्ट जो वुडन का बना हुआ रहता है वो वहाँ यहाँ पर इंस्टॉल कर सकते हैं। चलिए पावर विंडो की बात करेंगे तो देखिए यहाँ से सारे के सारे जो ग्लासेस है आप उसको कंट्रोल कर सकते हैं। आरडी कंपनी का इसमें डाला गया है, बटन से आप ऊपर नीचे इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। चलिए इसके अलावा मैं आपको यहीं से कंट्रोल करके बताता हूँ कि किस तरीके से बाकी जो विंडो है उसको भी आप ऑपरेट कर सकते हैं ड्राइवर साइड से। तो यहाँ से देखिए ये बटन से क्लिक किया मैंने तो ये साइड वाला जो ग्लास है वो भी अप डाउन आपको यहाँ पर होता हुआ मिल जाएगा। इसके अलावा जो पीछे के जो ग्लास है वो भी यहाँ से ड्राइवर साइड से आप ऑपरेट कर सकते हैं। सब में अच्छी बात है कि इसके ऑटो क्लोज़अप रिले भी इसके अंदर आता है साथ में। कोई भी ग्लास आपकी गाड़ी का ओपन है और आप जैसे ही रिमोट से लॉक करते हैं तो ऑटोमेटिक सारे ग्लास बंद हो जाते हैं। उसका भी डेमो आपको अभी मैं करके बताऊंगा। प्रॉपर फिटमेंट किया गया है, एक साल की वारंटी इस पावर विंडो के ऊपर कंपनी प्रोवाइड करती है। तो बिल्कुल आपकी गाड़ी में पावर विंडो नहीं है तो आप भी इस तरीके का पावर विंडो लगा सकते हैं। सीट कवर्स की बात करेंगे तो यहाँ पर देखिए ब्लैक एंड रेड कॉम्बिनेशन वाला काफ़ी बढ़िया सीट कवर्स डाले गए हैं। बोलेरो गाड़ी के लिए थ्री डी प्रिंट वाले भी आते हैं सीट कवर्स, जिसका वीडियो मैं ऑलरेडी अपलोड कर चुका हूँ, तो आप वहाँ जाके चेक कर सकते हैं और वो अपनी गाड़ी के लिए प्रेफर कर सकते हैं।
स्टीयरिंग कवर भी इसमें डाला गया है साथ में। अब हम लोग बात करेंगे फॉग लैम्प की, जो कि मैंने आपको वीडियो के शुरू में बताया था। एलईडी वाला फॉग लैम्प है, देखिए सारे एलईडी से इसमें लगे हैं। प्रॉपर बोलेरो गाड़ी के लिए आपको आफ्टर मार्केट मिलता है। इसका इस्तेमाल आप कर सकते हैं नाइट में, बढ़िया अच्छा व्यू इससे आपको देखने को मिल जाता है। तो यदि आपको ये चाहिए तो बिल्कुल आप मुझसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, इसे हम आपको होम डिलीवर करवा देंगे। चलिए अभी मैं आपको ऑटो क्लोजअप रिले का एग्जांपल देता हूँ। तो देखिए ये गाड़ी का ग्लास हमारा खुला हुआ है और जैसे ही हम लॉक करते हैं Central Lock, तो ये देखिए ऑटोमेटिक जो ग्लास है वो ऊपर हो जाते हैं। तो इसे ऑटो रिले अप कहा जाता है और ये पावर विंडो के साथ में मिलता है। और आफ्टर मार्केट भी इसका एक रिले आपको अलग से मिल जाता है, यदि आपको लगवाना हो तो बिल्कुल लगवा सकते हैं। यहाँ देखेंगे तो ये क्रोम किट यहाँ पर लगाई जा रही है, जो कि मैंने स्टार्टिंग में बताया था। हेडलाइट का क्रोम यहाँ पर काफ़ी खूबसूरत लग रहा है इंस्टॉल होने के बाद में। साइड मिरर का क्रोम यहाँ पर इंस्टॉल किया जा रहा है। ये क्रोम किट आप खुद भी इंस्टॉल कर सकते हैं, आपको यदि चाहिए तो बिल्कुल कांटेक्ट कर सकते हैं, होम डिलीवरी से हम लोग करवा देंगे। तो किट के अंदर सारे के सारे क्रोम वाले पार्ट्स मिल जाते हैं। यहाँ देखिए लेफ़्ट साइड का जो हेडलाइट का क्रोम है वो भी यहाँ पर आपको दिया जाता है। साइड मिरर क्रोम यहाँ पर इंस्टॉल कर दिए गए हैं। तो ये chrome kit combo pack Bolero गाड़ी के लिए आपको आफ्टर मार्केट मिल जाता है। नीचे देखिए फॉग लैम्प का क्रोम यहाँ पर इंस्टॉल किया जा रहा है। पीछे में टेप लगा हुआ है, रेड कलर का टेप निकाल के आपको सिर्फ इसको चिपकाना होता है। प्रॉपर और मजबूत आता है, एक बार चिपकने के बाद फिर निकलता भी नहीं। यहाँ देखिए फॉग लैम्प क्रोम लगाने के बाद में फॉग लैम्प की जो क्वालिटी है वो और भी डिसेंट लगने लगी। रियर साइड में जो टेल लाइट का क्रोम है बेटर डिज़ाइन के साथ में आए हैं। बी फोर की बैजिंग के बगल में वेंटिलेटर वाला ये क्रोम आपको देखने को मिल जाता है। हेडलाइट क्रोम भी काफ़ी खूबसूरत है। इसके अलावा सारे चारों डोर्स के क्रोम भी आपको मिल जाते हैं, डोर हैंडल क्रोम जिसे कहा जाता है। रियर साइड में स्टेपनी जो लगी है उसका क्रोम भी आपको इस क्रोम किट के अंदर दिया जाता है। तो ये सारे क्रोम एलिमेंट्स आपको एक पैकेट के अंदर मिल जाते हैं जिसमें आप खुद भी इंस्टॉल कर सकते हैं। डोर हैंडल आप देख सकते हैं यहाँ पर डोर हैंडल क्रोम भी लगाया गया है। तो दोस्तों ये सारी एसेसरीज आफ्टर मार्केट आपको कम प्राइस में मिल जाती है और यदि आपको ये चाहिए भाई तो बिल्कुल आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं, इसे हम आपको होम डिलीवर करवा देंगे। तो दोस्तों आज के लिए वीडियो में इतना ही। वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट करके जरूर बताएगा और भाई चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मिलता है ऐसे नेक्स्ट वीडियो के साथ में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद, जय भारत।